दोस्तों, आज हम आपको बिच्छू के जहर के बारे में बताने जा रहे हैं, जो जानने में आपको भी बड़ी दिलचस्पी रहेंगी और आपको भी बहुत ही मजा आएगा। तो दोस्तों, जानने के लिए तैयार हो जाए। बिच्छू एक ऐसा जीव है जिसका नाम सुनते ही सबसे पहले उसके डंक और जहर का डर जहन में आता है। यहाँ तक कि इसके जहर की वजह से इसकी तस्करी तक होती है। भारत ही नहीं, दुनिया की कई गर्म जगहों पर मिट्टी और रेत के नीचे रहने वाले इस खतरनाक जीव की ऐसी कई खासियतें हैं जो किसी को भी हैरान कर सकती हैं। एक झटके में किसी को शिकार बना सकने वाला यह जीव एक साल तक बिना खाए जिंदा रह सकता है। बिच्छुओं पर पॉपुलर साइंस की रिपोर्ट में बताया गया है कि ये छोटे कीड़ों, छिपकलियों से लेकर सांप तक को खा सकते हैं। खाने पीने की चीजें, डिजाइनर कपड़े, महंगी गाड़ियां, आलिशान बंगला, इन सब के बारे में आप अक्सर ही सुनते होंगे कि करोड़ों रुपए कीमत चुकाने के बाद ये चीजें किसी के हिस्से आई हैं। मगर क्या आपने कभी सुना है कि जहर के लिए किसी ने अपनी पूरी दौलत लुटा दी है? शायद नहीं, लेकिन दुनिया में एक खास जहर है जिसे आप अपनी सारी दौलत देने के बाद भी नहीं खरीद पाएंगे। बिच्छू का जहर दुनिया में सबसे महंगी चीज है। बिच्छू का डंक जितनी तेजी से लगता है उतनी ही तेजी से इसके जहर की कीमत भी डंक मारती है। रेगिस्तान में रहने वाल बिच्छू, जिसे डेथस्टॉकर के नाम से भी जानते हैं, बहुत खतरनाक बिच्छू है। इसके जहर की एक ही बूंद कुछ सेकंड्स में लोगों की जान ले सकती है। इस बिच्छू का जहर दुनिया में सबसे महंगा है। इस बिच्छू के जहर से कई बीमारियों के इलाज के लिए दवाएं बनती हैं, साथ ही कई तरह की रिसर्च भी की जाती है। इस बिच्छू के एक गैलन या तीन दशमलव सात लीटर जहर की कीमत दो दशमलव आठ एक अरब रुपए तक है, लेकिन इतनी कीमत के बाद भी आपको बहुत थोड़ी मात्रा ही मिलेगी। बिच्छू के एक बूंद जहर की कीमत एक सौ सैंतीस डॉलर है। इस बिच्छू का जहर ऐसे निकाला जाता है जिससे कि उसे कोई नुकसान ना हो। उसके डंक में बिजली के छोटे झटके दिए जाते हैं। इससे बड़ी मात्रा में जहर बाहर निकलने लगता है। जहर निकालने के दौरान इंसानों की मौत का भी खतरा रहता है, इसलिए इसमें बड़ी सावधानी बरतनी पड़ती है। बिच्छू के जहर में करीब पाँच लाख ऐसे केमिकल कंपाउंड मौजूद हैं जिन पर अभी तक शोध नहीं हो पाया है, इसलिए इसे कॉकटेल ऑफ बायोएक्टिव कंपाउंड कहा जाता है। बिच्छू के डंक से जहर निकालने की प्रक्रिया को मिल्किंग कहते हैं। एक बिच्छू से आमतौर पर शून्य दशमलव पाँच एम जी से भी कम जहर मिलता है। इंटरनेशनल मार्केट में इसकी कीमत तीन दशमलव नौ शून्य करोड़ डॉलर प्रति गैलन या तीन दशमलव सात लीटर तक होती है। भारतीय रुपए के अनुसार दो दशमलव आठ एक अरब रुपए। इसके जहर में मौजूद खास तरह के प्रोटीन को मल्टीपल स्क्लेरोसिस, आर्थराइटिस के कारण इंसानों के शरीर में होने वाले असहनीय दर्द के इलाज में भी इस्तेमाल किया जाता है। वैज्ञानिकों का दावा है कि क्लोरोटॉक्सिन कैंसरग्रस्त कोशिकाओं पर सकारात्मक असर डालता है। यह कई तरह के कैंसर के इलाज में कारगर साबित हो सकता है। नीले रंग के बिच्छू के जहर से बनाई जाने वाली दवा वीडिटॉक्स को क्यूबा मिरेकल ड्रग भी कहा जाता है। इसे दस हजार से भी अधिक मरीजों पर टेस्ट किया जा चुका है। कैंसर के इलाज में इसके सकारात्मक परिणाम देखने को मिले हैं। इसका जहर मलेरिया के इलाज में भी कारगर होता है। अधिकांश बिच्छू इंसान के लिए हानिकारक नहीं है। वैसे बिच्छू का डंक बेहद पीड़ादायक होता है और इसके लिए इलाज की जरूरत पड़ती है। शोधकर्ताओं के मुताबिक बिच्छू के जहर में पाए जाने वाले रसायन क्लोरोटॉक्सिन को अगर ट्यूमर वाली जगह पर लगाया जाए तो इससे स्वस्थ और कैंसरग्रस्त कोशिकाओं की पहचान आसानी से की जा सकती है। बिच्छू के शरीर के नीचे के हिस्से में से डंक जुड़ा रहता है।
जो जहर की नली से जुड़ा रहता है। बिच्छू सामान्य तौर पर उन क्षेत्रों में रहना पसंद करते हैं जहां का तापमान अधिक रहता है। ये जमा देने वाली ठंड और रेगिस्तान की गर्मी को भी सहन कर सकते हैं। बिच्छू सामान्य तौर पर गर्म क्षेत्रों में पत्थर छिपने के वस्तुओं के नीचे छिपे पाए जाते हैं। ये अधिकतर रात के अंधेरे में बाहर निकलते हैं। दुनिया भर में बिच्छू की लगभग 2000 प्रजातियां मौजूद हैं, लेकिन इनमें से सिर्फ 40 प्रजातियां ऐसी हैं जो इंसानों की जान ले सकती हैं। यह न्यूजीलैंड और अंटार्कटिक के क्षेत्र को छोड़कर विश्व के सभी हिस्सों में पाई जाती हैं। ऐसे और अपडेट के लिए और हमारी चैनल के साथ जुड़ने के लिए लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए।